तो microsoft Power BI को कैसे हम अपने कंप्यूटर या लैपटॉप के अंदर इंस्टॉल कर सकते हैं? तो Power BI को इंस्टॉल करने के लिए हम इस website के ऊपर आ जाएंगे। इस website का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा। आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर जाएंगे, लिंक के ऊपर क्लिक करेंगे, आप इस website के ऊपर आ जाएंगे। अब Power BI को डाउनलोड करने के लिए हमको यहाँ पर ऑप्शन मिलता है download free. अब Power BI को डाउनलोड करने से पहले हम यहाँ पर जान लेते हैं कि ये सॉफ्टवेयर हम free यूज़ कर सकते हैं। Download free, इसके ऊपर जैसे ही हम क्लिक करेंगे ये हमें माइक्रोसॉफ्ट स्टोर के ऊपर ले जाएगा। सिंपली हम गेट के ऊपर क्लिक करेंगे, Power BI हमारे सिस्टम के अंदर इंस्टॉल हो जाएगा। अब मान लेते हैं कि हमने download free के ऊपर क्लिक किया बट हम माइक्रोसॉफ्ट स्टोर के ऊपर रीडायरेक्ट नहीं हुए, तो इस केस के अंदर हमको यहाँ पर सेकंड ऑप्शन मिलता है सी डाउनलोड और लैंग्वेज ऑप्शंस। यहाँ पर हम क्लिक करेंगे। इस ऑप्शन का यूज़ करते हुए हम Power BI की लैंग्वेज भी चेंज कर सकते हैं। अगर लैंग्वेज हमको चेंज करनी होगी तो जो भी लैंग्वेज हमें चाहिए होगी उसको हम यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। डाउनलोड के ऊपर क्लिक करेंगे। ये हमको फाइल चूज़ करने के लिए पूछेगा। हम अपने सिस्टम के हिसाब से यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे और डाउनलोड के ऊपर क्लिक करेंगे। सेटअप हमारा डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। जब हम Power BI को माइक्रोसॉफ्ट स्टोर से डाउनलोड करते हैं तो फ्यूचर के अंदर जो भी सॉफ्टवेयर के अंदर अपडेट्स आएंगे वो यहाँ पर ऑटोमेटिकली होते रहेंगे। अगर हम सेकंड ऑप्शन का यूज़ करते हुए इसको डाउनलोड करते हैं तो जो भी अपडेट होंगे वो सॉफ्टवेयर के अंदर नहीं होंगे। सॉफ्टवेयर डाउनलोड होने के बाद जैसे हम बाकी सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करते हैं सेम वैसे ही इसको भी हम इंस्टॉल कर लेंगे।